कि और आपई और शैनि बोपाल से इस वक्त की बड़ीकबर मुक्रमंतरे श्विभरासीचिंग चोहान ने शुपाल अपने इसतीफा राज्जपार मंगुभाई पैटेल को उन्होंने इस्तीफा सवंप दिया है और शैनिग चोहान का इस्तीफा मंजूर भी कर लिया है इस वक्त की बड़ी खबर राजदानी बुपाल से राजजपाल ने सुईकार किया इस्तीफा तो शुबराज सिंग चोहान ने मुख्यमंत्री पत्र से इस्तीफा दे दिया है एमपी के नए सीम अब डॉक्टर महौन यादा भूंगे और राजदानी बुपाल से इस वक्ती बड़ी खबार राजभवन पहुँचे शुबराज सिंग चोहान राजभवन पहुचकर उन्होंने इस्तीफा दिया है इस्तीफा देने के लिए राजभवन पहुचे हैं शुबराज सिंग चोहान राजजपाल मंगु भाई पटेल को उन्होंने इस्तीफा सौप दिया है और यह तश्बीरें देखे किस प्रकार से शुबराज सिंग चोहान राजभवन के समक्ष इस्तीफा सौपते हुए तश्बीरों में आप साफ तोर पर देख सकते हैं राजजपाल मंगु भाई पटेल के सामने शुबराज सिंग चोहान ने इस्तीफा सौप दिया है और राजजपाल ने सुईकार कर लिया है इस्तीफा तो मोहनियादव के मुखमंतरी बनते ही शिवराज सिंग चोहान ने अपना इस्तीफा राज जपाल को सौप दिया है इस्तीफा देने के लिए राजबवन पहुंचे हैं तो बड़ी कबार आजदानी बोपाल से जहां पर शिवराज सिंग चोहान राजबवन पहुंचे हैं उन्होंने इस्तीफा सौप दिया है इस्तीफा देने राजबवन पहुंचे हैं शिवराज सिंग चोहान राज-जिपाल मंगु भाई पट्टल को उन्होंने इस्तीफा सौपते हुए राज-जिपाल ने इस्तीफा सौपते हुए इस परकार से मुक्ख मंत्री शुवराज सिंग चोहान ने मुक्ख मंत्री पत से इस्तिफ़ा दिया, राजजपाल मंगु भाई पतेल के समक्ष उन्होंने इस्तिफ़ा दिया और उनका इस्तिफा भी मंजूर कर लिया है, तो राजदानी बोपाल से बड़ी कबर इस्तिफा और ने राजभवन पहुंच है शुवाज सिंग च його हान और राजपाल मंगु भाई पत्यल को उन्हों ने इस्तिफाउप दिया है तस्मीर एस क्रीन पर है और शुब्रा सिंग चौहान का इस्तिफान मंजीर कर लिया गया है राजपाय ने सुईकार कर ली कई है इस्तीपा